HELLO EVERYONE, मैं हूँ बीनय और Tengi केचन में आपका सवागत है आज हम मकाय की धोकले बनेंगे जो के बहुती जल्दी बन जाते हैं और बहुती खाने में टेस्टी लगते हैं और बहुती कम तोले से धोकले बनके तयार होते हैं इसलिए ये हेल्थ के लिए फाइदा करके तो चलिए हम मकाय के धोकले बनाना शुरू करते हैं मकाय के धोकले बनाने के लिए मैंने यहां पर आधा कप सूजी आधा कप मकाय मकाय को मैंने बॉल करके फिर मिक्सी में करश करके फिल लिया हुआ है आधा कब दही, दही हम खटा इस्सेमाल करेंगे फिकी मकाई है वो हलकी सी स्वीट रहती है तो हम दही थोड़ा खटा इस्सेमाल करेंगे 1 फोर्थ कब धनिया, धनिया को मैंने धो के फिर काटके लिया हुआ है दो हरी मीच और चुटा टुटा अधरका दोनों के पेस्ट मैंने साथ में बना के लिए है एक बड़ा चमच तील, एक चुटा चमच सरसो, छे साथ नीम के पत्ते, नमक हम लगे स्वाद अनुसार 1 फोर्थ चुटा चमच, बेकिंग सोडा और तेल हम लगे जरूवत अनुसार तो चली हम धोकला बनाना शुरू करते है सबसे पहले हम धोकला बनाने के लिए धोकले का बैटर बनाएंगे धोकले का बैटर बनाने के लिए हम सूजी के बरतन में क्रश कीविव, मकाई, धनिया, अद्रक और हरी मिर्ज का पेस्ट, हमने यहां पे लाल मिर्ज का इस समय नहीं किया, अगर आप चाहे तो लाल मिर्ज भी डाल सकते हैं, नमक हम लेंगे साधन उसार, और धही डालेंगे, और थोड़ा असा पानी डालके इसका हम बैटर ताकि बैटर ने पतला ना बने, बैटर बनके तयार है, बैटर मैंने काफी ठीक रखा है, बैटर के लिए पानी हमने बहुत ही कम इससमाल किया है, क्योंकि हमने दई ज्यादा इससमाल किया है, तो अब हम इसमें सोडा डालेंगे, और सोडा डालके इससे अची तरह से हिला अब हम धोकला पकाएंगे दोकला बनाने के रिए मैंने यहां पर नॉन्स्टिक कड़ा का इससे माल कर सकते हैं कड़ाई बेहम एक बड़ा चम्मत तेल डालेंगे तेल काफी कम तेल से तेल बनाकर तैयर होता है तिल गरम हो गया है तो तिल में हम राई, तिल और निम के पत्ते डालेंगे और पिंग चॉप हम हींग डालेंगे और तयार किया हुआ बैटर को हम कड़ाइं भी डालेंगे बैटर को हम चमस की साय जासे फैला देंगे अब इसे हम डखके इसे हम पकाएंगे तीन मिनिट हो गए है धोकला को हम चेक करेंगे देखे धोकला है वो सिख्के तयार है दूसी साइड से भी हम धोकले को इसी प्रकार से गोल्डन ब्राउन सिख्के तयार करेंगे तो वापस हम इसे ढखके तीन मिनट तक हम पकाएंगे जैसका फ्लेम हम बिल्कुल स्लो रखेंगे और स्लो फ्लेम पर यह हम दोखले को पकाएंगे तीन मिनट हो गई है तो दोखला को हम दूसरी साइड से भी चेक करेंगे दूसरी साइट dio chte भी धोकला सिक्के तयार तो जसका फलहम हम बन करेंगे और धोकले को हम शर इंग प्लेट में निकाल के सर करेंगे, कौन दोकला बनके तयार है, मैंने इससे सर्विंग प्लेट में निकाल के सर किया है, आप इस दोकलो को टोमेटो केचप, हरे धनी की चटनी या फी चाय के साथ सर कर सकते हैं, आप इस रेसीपी को घर पर जरू ट्राय कीजे, और मुझे कॉमेंट में फिर्बेक द अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए, तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजे, शेर कीजे, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे, ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके, दुबार आप फिर मिलेंगे, तब तेक लिए थेंक यू, बाई!